जैश्री महाकाल एक बार फिर से आप सबका बहुत-बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने परिवार एकाउंटिंग गुरु में पीटा अरजस्ट्मेंट ऑफ पार्टनर कापिटल हम लोग फिर से आप लोगों को क्या करने जा रहे हैं पढ़ाने जा रहे हैं और कल अरजस्ट्मेंट ऑफ पार्टनर कापिटल का आप लोगों ने न्यू पार्टनर का बेस समझा था और न्यू पार्टनर का बेस जिसमें आपने यह जाना था कि न्यू पार्टनर के आधार पर हम ओल्ड पार्टनर की कापिटल को कैसे फाइंड आउट करेंगे तो आज इसी का जस्ट अपोजिट होगा आज क्या होगा आज होगा कि old partner के base पे नए partner की capital को पता करना और इसके लिए एक condition ये है कि आपके question में नए partner की capital वाय नहीं दी रहेगी ये जान लीजे आप और अगर नए partner की capital नहीं दी गई है तो इसका मतलब है कि वो आपसे डारेक्टली पूछ रहा है कि भाया नए partner की capital पता करो लेकिन किसके आधार पे old partner के capital के आधार पर इसके लिए हम आपको question कराते हैं 2011 में आए हुए एक question से कराते हैं ये CVC 2011 compartment का question है जो कि आपकी screen पे इस समय टहल रहा है question क्या कहता है बहुत ध्यान से समझी है बहुत ध्यान से पढ़िए क्योंकि question में ही आपका answer शुपा रहता है question कहता है कि दो लोग है एक का नाम है मदन दूसरे का नाम है मोहन मदन मोहन मदन मोहन दो partner है और इन partner का अगर पणी कि जबसी में बात करोगे तो इनका जो प्रफिट सेरल सेरिग रेशीयो है वह आपका क्या है ध्यान देंगे वह आपका 3 ISTटू है ठिक है बटा कितना है आपका 3 ISTटू 2 है उसके बात क्या कहता है कि इनका cash balance आपको दे रखा है स्टॉक की बात करेंगे तो 30,000 दे रखा इन्वेस्टमेंट 50,000 है पेटेंट आपका 10,000 है क्रेडिटर 28,000 है वर्कमेन कंबंसेशन 12,000 है जर्नल रिजर्व 20,000 है और इनका कापिटल है 60,000 और 40,000 और टोटल एक लाग बैलेंस आपका बराबर फिर कहता है इन्होंने तीसरे पार्टनर को एड्मिट किया जिसका नाम क्या है गोपू यानी गोपाल तो अब गोपू कितने के लिए आ रहा है वेटा एक बटे चार के लिए आ रहा है चाप गोपू अपने साथ क्या लेके आ रहा है वेटा तो इसका मतलब इसकी कैपिटल क्या करनी पड़ेगी बाबू फाइंड आउट करनी पड़ेगी कैसे करनी है अभी कुछ देर में देखेंगे लेकिन उससे पहले कुछ और चीजें कहता है कि अनकाउंटेड एक्रूड इंकम पांच सो बी प्रोवाइडड अनकाउंटेड का मतलब होता है अन रिकॉर्डडड पांसो रुपए की इंकम है या आप भुला गए लिखना तो रिवेल्यूएशन के किस अकाउंट में जाए गई है डेबिट साइड हमको पता है हजार का था अब कितने का हो गया यानि पांच हजार इसकी वेल्यू क्या होगी बिटा इवेल्यूएशन के डेविट साइड में न कहता है कि डेटर ड्यू दस हजार एक हजार वर रिटन ओफ एज आप बैड बैड डेप्ट आठ सो रुपिया इन फुल सेटलमेंट एक हज रुपय का नाम डेटर था इतना चंट कि 800 रुपया में सेटलमेंट कर लिया 200 रुपया में लॉस हो गया कि नहीं हो गया अगर हमें 200 का लास हो गया तो वह किदर जाएगा रिवेल्यूएशन के डेविट साइड में चला जाएगा ठीकि बटा फिर कहता है कि क्लेम ओफ 10,000 तो 10,000 क्या करेंगे मोहन और मदन में उनके प्रॉफिट शेरिंग रेशियो में बाट देंगे फिर कहता है कि पेटेंट बेटा आर अंडर वैलूट बाई कितना 5000 पेटेंट को हमने अंडर वैलूट कर दिया था कितने रुपय से 5000 से तो आप आपका ये प्रॉफिट है की लॉस है हमेशा याद रखिए अगर एसिट का अंडर वैलूट है तो आपके लिए प्रॉफिट होगा और अगर एसिट का ओबर वैलूट है तो आपके लिए लॉस होगा लेकिन लाइबिलिटी की अगर हम बात करें तो लाइबिलिटी में जस्ट अपोजिट है मतलब ध के लिए क्या है विटा profit है क्योंकि आपने value कम दिखाई है जबकि आपको value क्या करनी थी ज्यादा दिखाने थी ठीक है और अगर आपने इसकी value ज्यादा दिखा दी over value दिखा दिया तो वह आपके लिए क्या है विटा loss है लेकिन liability में इसी का opposite हो जाएगा liability अगर क्या है विटा कम दिखा दिये हो अंडर वैलू यह आपके लिए क्या है loss है और अगर over value दिखा दिये यानि दिखाना था कुछ दिखा दिये ज्यादा यह आपके लिए क्या हो जाएगा profit क्योंकि actual में तो आपको घटाना पड़ेगा फिर ना नोट कर लिए इसे आगे देखेंगे फिर कहता है कि गोबाल गोपाल टू ब्रिंग दा कैपिटल इक्वल टू वन अपन फोर वन अपन फोर आप दे टोटल कैपिटल ऑफ दन न्यू फर्म आफ्टर ओल दा अर्जिस्टमेंट यानि यह पैसा तो लाएगा लेकिन कितना ल आपको इसट्प बताए थे मैंने क्या स्टप नहरे हमारा सभसे पहला स्टप था कयलकूलेट दाम सियरेंय रेसइओ हमारा दूसरा step क्या था calculate the sacrificing ratio in case of admission gaining ratio in case of retirement and death फिर तीसरा journal entry related to क्या goodwill फिर कहता है revaluation account फिर क्या कहता है partner capital account फिर क्या कहता है balance date किसी के आधार पे चलिए इसी कि आधार पे चलिए वेटा ठीक है बाकी आप अपना दिमाग मत लगाईए नहीं तो फिर exam वाला अपना दिमाग लगा देगा तो गड़बड़ा जाएंगे आप आईए वेटा सबसे पहला देखो मुझे पता है अगर दस लोग मेरी इस lecture को देख रहे हैं तो इस लोग में से सिर्फ एक लोग ही मेरे बताय हुए step को फॉलो करेंगे बाकि नौ लोग अपना दिमाग लगाएंगे अपना दिमाग लगाकर अपना बेड़ा गर्ग कर लेंगे पूरे सुल्तानपूर में लास्ट इयर किसी कोचिंग के बच्चे ने टॉप किया था पूरे सुल्तानपूर में सिर्फ बताय हुए step से वो solve करके आया था कुछ उसने नया कुछ नहीं किया था जो जो step मैंने बताया था उसी step से उसने अगर आप अपना दिमाग लगाएंगे तो फिर लगाईए हमारा क्या है हम थोड़ो ना आपका फिर फोटो चापेंगे आगे देखिए पहला next step calculate new PSR new profit sharing ratio तो टोटल profit क्योंकि case नंबर वन ही है तो टोटल profit हमारा कितना है बिटा वन न्यू पार्टनर तेयर न्यू पार्टनर शेयर कितना है वन अपॉन पोर विटा रिमेनिंग प्रॉफिट कितना होगा रिमेनिंग प्रॉफिट होगा आपका वन माइनेस वन अपन फोर यानि थ्री अपन पॉर फिर पहले क्या थे मोहन थे कि मदन थे पहले थे मदन रिशियो के थे था 3 अपन 5 तो मदन new ratio 3 upon 4 का 3 upon 5 फिर मोहन new ratio त्री अपॉन फोर का टू अपॉन फाइव नाइन अपॉन ट्वेंटी सिक्स अपॉन ट्वेंटी पर नया पाटनर कौन है हुँ गोपाल कितने के लिए आ रहा था था एक बटा चार बेस बराबर करो तो 5 अपॉन 20 कट सकता है क्या नहीं है हमारा न्यू पी असार न्यू प्रॉफिट सेरिंग रेशियो नाइन सिक्स फाइव अच्छा केस नंबर वन है यही आपका सेक्रिफाइसिंग रेशियो भी हो जाएगा मतलब ओड रेशियो ही सेक्रिफाइसिंग रेशियो हो जाएगा मतलब 3 is to 2 पहले से हमें आपे ऐसे निकाल के रख दे रहे हैं त्री स्टू टू यानि पहला स्टेप हमारा कंप्लीट दूसरा स्टेप हमारा कंप्लीट अब हमारा तीसरा स्टेप क्या था जर्नल इंट्री ऑफ गुडविल जर्नल इंट्री ऑफ गुडविल पॉर्मिट बनाईये जल्दी से क्या इंट्री होगी भाई क्यास एकाउंट डविट टू गुडविल अकाउंट कितना लाया है वो अची सजार और फिर इस गुडविल को बांट दीजें गुडविल अकाउंट डविट टू मदन टू आपका मोहन मोहन है यह ओ है ठीक है मदन मोहन तो बाटेंगे तो पांच आ जाएगा पांच तीन गुड़ा करेंगे तो पंद्रह हजार और दस हजार है ना अरे पचीस को पांच से डिवाइड करोगे तो आएगा पांच पांच गुड़े तीन यानि पांद्रिक पंद्रह और यहां पे पांज दो दस हो गया पचीस कि एक जर्नल इंट्री करने के लिए लाइन छोड़ दीजेगा कौन सी क्यापिटल की इंट्री अभी आपको करनी है इसके लिए आप लोग दो लाइन छोड़ दीजेगा दोक्या चार लाइन छोड़ दीजेगा और आपका step number 3 भी यहीं पर क्या होगया complete हो गया अब बारी किसकी है बाबू अब बारी आपकी किसकी है रिवेलुएशन एकाउंट की चलिए बनाएंगे क्यों था रिवेलुएशन एकाउंट अब बनाएंगे रिवेलुएशन में सबसे पहला पॉइंट देखते हैं विड़ा क्या बड़ा क्या क्या घटा पहले इंकम बड़ी दी 500 रुपए से बाई अन रिकॉर्डडड एसेट्स देखो यहां पर फॉर्दा इयर इंडेट लिख लीजेगा आप लोग परना अर्सियान का कहना है किसा नंबर कट जाएगा वह यह नंबर पाने के लिए फॉर्दा इयर इंडेट जरूर लिखिएगा थीक है दोजार ग्यारा थीक है फिर इसके बाद मार्केट वैलू इन्वेस्टमेंट की पांसो घटी है यहां पर लिखो टू इन्वेस्टमेंट कि वही भाई पांच हजार किर हो जाता है अगला पॉइंट देखेंगे डेटर दो सो रुपया नुक्सान करवा दिया था क्यूंद डिस्काउंट ओन डेटर डिस्काउंट ओन डेटर कितना बेटा दो सो ना फिर कहता है कि क्लेम वर्कमेन कंपंसेशन का यह तो कैश से घट जाएगा पेटेंट आर अंडर वैलुएट बाई दा पांच हजार बढ़ाओ फिर इसको बाई पेटेंट कितने से पांच इंडर वैलुएट कितने से हुआ था पांच हजार से ना ठीक है बाबू और कुछ और कुछ नहीं है तोटल इधर आ गया पांच हजार पांच सो इधर आ गया पांच हजार दो सो पांच हजार पांच सो माइनस पांच हजार दो सो तो यहां पे तीन सो का प्रॉफिट आ गया बाठ दीजे अब एक सो सी आएगा मदन मोहन पांच हो जाएगा चापंच से कटेगा छे तरीक अठारा एक्सवा स्थी एक्सवा बीस एक्सवाइब यह जाओ अब आगे देखते हैं प्री वैलुएशन हमारा बनके तयार आजाओ फिप्त यानि क्या पार्टनर कैपिटल एकाउंट इसके नीचे भी क्या लिखना है पॉर्दा इयर इंडेड मदन मोहन गोपाल मदन मोहन गोपाल मेरे दिमाग में एक ठो सायरी आ गई है तायरी का एक तरीके से गाना आ गया है और ये गाना क्लास में बैठे दो बच्चों को देखकर याद आ रहा है मुझे गाना ये है कि हर बार यही मैं कुसूर करता हूँ हूँ आदमी और आदमी से प्यार करता हूँ प्रिविया करके ऐसा कुछ ना करें इस तक के नजर में आ जाए आप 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 साथ हजार और चालीस हजार कैपिटल लाइन के वाई बैलेंस पीडी फिर उसके बाद भाई कैश इसका वर्किंग बनाना पड़ेगा इसके लिए छोड़ देंगे जगा सुप्रीम कोट ने आदेश दे दिया है को अदिक्त थोड़ो ना है पंद्रह हजार और दस हजार अरे आजकल साइंस बहुत आगया है इसके बाद चलिए रिजर्व देखेंगे रिजर्व देखेंगे रिजर्व कितना है रिजर्व है आपका कितना 20,000 है तो पांसे डिवाइड करेंगे तो चार आ गया चार गुड़े तीन बारह हजार और बारह हजार और आठ हजार बारह हजार और आठ हजार उसके बाद उसके बीटा वर्किंग नोट बनानी उसके ना कि भाई वर्कमन अ कंपनसेशन देखो पहले वर्कम वेंड कंपनसेशन रिजर्व कितना था वारह हजार का था और कुछ क्लेम आया है 2000 का क्लेम है घट गया तो बचा कितना दस अजार तो दस अजार को पांस से डिवाइड करेंगे कितना आएगा दो यहां पर तीन से गुड़ा करेंगे तो छे अजार और यह चार अजार उसके बाद रिवैलुएशन प्रॉफिट एक सो असी और एक सो बीस और कुछ नहीं अब जल्दी से बैलेंस इडी बताईए देखो क्या होता है विटा ना जब आप बतियाने में वेस्त रहेंगे तो पता कैसे चलेगा कि वो वर्किंग नोट के लिए लिखा गया है पतियाने में वेस्त रही है जैसे लग रहा है कि वो आपकी महरारू है पतियाओ के नहीं तो चौर हो जाएगा कदा कहीं का नोट नहीं कर पा रहा है कदा कहीं का यहां भी कितना आएगा साथ इधर देखेंगे इधर आपको साथ दस सत्तर सत्तर दस असी ठीक है असी च्छे च्छी आसी च्छी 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 आसी साथ इरा नबे इरानबे हजार एक सो असी इरानबे हजार एक सो असी एक चौर इधर भी उतना ही आएगा कि उचाट दस चाट दो 62,62,62,62,62, 62,62, 62,000, 182 नहो ? यहाँ पे 93,180 है इक जीडू ज़ादा लग गया है भाई है ट्रानवे एक शोट्सी इधर का पता ही नहीं है अब इसके लिए क्या बनाओ वर्किंग अर्जस्टमेंट आफ कैपिटल आश लाइन छोड़ कर अर्जस्टमेंट आफ कैपिटल अर्जस्टमेंट आफ कैपिटल अन दा पेस आफ ओल्ड पार्टनर सबसे पहले क्या बताया था अर्जस्टर्ड कैपिटल अर्जस्टर्ड कैपिटल अउख ओल्ड पार्टनर 3090 180 प्लस 62120 तोटल हैगा एक लाख पच्पन हजार पान सो एक लाख पच्पन हजार तीन सो अब रेसी पोकल ओफ रिमेनिंग शेर रेसी पोकल ओफ रिमेनिंग शेर तो कितना है बेटर यैंसी फोकल कितना था चार बटा कि एक मिर्ट कि आ थी तो तिन बटे चार आया था तिछार बटे क्या हो जाएगा मिले तीन children अनि चार बटे पेर टोटल कर पद बता करो को आहरो है canoni 1534 upon 3 पता करो बताओ कि इतना आएगा एक पाच पाच तीन जीरो गुड़े चार भागे तीन आ तो क्या हो गया दो लाख सतर हजार साड़ सट रुपया आ रहा है और क्या रहा है इतना इतना काउंट सा वह हो गया ठीक है दो लाख साथ हजार साड़ सट रुपया अब न्यू पार्टनर कैपिटल माइनस कर दो 207067 माइनस 155300 207067 माइनस 155300 तो वाइफ वन सेवन सिक्स सेवन लीजे क्यापिटल आ गया आपका कि क्यावन हजार साथ सो सड़ सट अब यहां पर आप ऐसे बैलेंस उता रही है यहां फिर आप एक काम कर सकते हैं डारेक्ट यहां पर जो वर्किंग नुट वा तोड दिये थे लिख दीजिए अब पता चला वर्किंग नुट का हैं किये थे फाइफ वन सेवन सिक्स सेवन काहें काटेगा भाई अब वर्किंग नुट क्या करने के लिए लिखे ओ इस सेवन सेवन सिक्स सेवन नहां पर क्या लिखाया है प्रेवार बैलेंस इडि बना लेते हैं आप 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 मदन मोहन मोहन गोपाल सिरा नवे एक सो सी सिरा नवे एक सो सी कितना साथ एक सो बीस साथ सो सड़ सट उसके बाद आपका आप इसके बाद आपका यह चेक कर यह जल्दी से क्रेडिटर अथाइस हजार यह लिखा जाएगा वर्कमेन कंपंसेशन बढ़ गया रिजर्व बढ़ गया परस लिखो अथाइस हजार अब एसिट्स में आ जाओ इसिट्स में सबसे पहले क्या रहेगा आपका कैश कैश देखो कितना था दस हजार आना दस हजार नया पार्टनर अपके साथ गुडविल ला रहा है कितने रुपए की पचीस हजार की नया पार्टनर कैश ला रहा है यह भी चोड़ देंगे और वड़ हजार यह जो वरक मैंन कंबंसेशन है इसको क्या कर देंगे ? घटा देंगे चलिए जल्दी बताए कितना यागा इस हजार कितना था अपका ? कैस कितना था आपका ? आपका 10,000 तो आपका workman compensation है 2000 एक तस अजार प्लस पच्छीस अजार फाइफ वन सेवन सिक सेवन माइनस तू थाउजन एट पूर एवन सिक सेवन एक यह हो गया cash 2000 क्या है आपका workman compensation जो आपने पे किया है ना इसके बाद आ जाईए अगला assets क्या था आपका डेटर आप देखो 65,000 था डेटर कितना था आपका 65,000 इसमें से कहता था कि एक हजार जो की due थे हमारे वह 800 रुपय का full settlement कर दिये 800 रुपय का क्या कर दिये full settlement कर दिये भाई साब आपने यह 800 रुपय तो जोड़ा ही नहीं यह 800 भी तो मिला होगा आपको इसकी वैसे आपका cash balance बढ़ेगा की नहीं बढ़ेगा बढ़ेगा यहां पे 800 और जोड़ी है हाँ जी यहां पे 800 और जोड़ी है तस हजार प्लस पचीस हजार प्लस फाइफ वन सेवन सिक्स सेवन माइनस दो हजार प्लस आठ सो यानि पचासी पांसो टिक डेटर में जक्करो कैसे करेंगे डेटर जड़ा द्यान से देखो डेटर था कितने हैं इसमें से 6000 का सेटलमेंट हो गया 65000 में से 1000 घटाएंगे और 5000 हमने प्रोवीजन घटाना है 5000 क्या करना है घटाना है परन घटाओ फिर चौशट हजार माइनस पाँच हजार कितना था माइनस प्रोवीजन कितना आ जाएगा फिप्टी नाइन थाउजन अब उसके बाद आगे पॉइंट देखेंगे कहता है आपका स्टॉक स्टॉक में कुछ हुआ था नए तो स्टॉक का पूरा का माउंट लिख दीजे कितना 30,000 स्टॉक कितना 30,000 उसके बाद स्टॉक के बाद अगला पॉइंट है आपका इन्वेस्टमेंट पहले कितना था 50,000 इन्वेस्टमेंट का वैलू कुछ रिड्यूस हुआ था हाँ 45,000 इन्वेस्टमेंट कितना लिखा जाएगा आप 45,000 इन्वेस्टमेंट कितना है वैटा 45,000 ठीक है अब देखिए उसके बाद इन्वेस्टमेंट के बाद अगला पॉइंट क्या था आपका पेटेंट था शायद पेटेंट कितना था दस हजार और इसको आपने क्या कर रखा है था अंडर वैलूड मतलब इसमें पांच हजार और क्या करेंगे भी जोड़ देंगे और क्या कितना फंदरा हजार और एक्रूड इंकम जो थी आपकी वो कितनी थी आपकी एक्रूड इंकम कितनी विड़ा पांच सो एक है कि समझ में आ गया बस नोट डाउन करो खताम कैश में से नहीं घटा है अभी या वर्कमेंड कंपंसेशन कि इतना दो लाक पैतिस हजाल कि इतना दो लाक पैतिस हजाल कि इतना दो बाया वर्कमेंड है कि विलिएंड करेंड कि इतना दो कि प्रूम आप पिल्वेश कि प्रूप्ट इतना दो लाइव इस तरीके से आपका ये वाला पॉर्शन भी यहीं पर क्या होता है तम आप्द होता है तो अर्जेस्टमेंट खतम हो गया आपको रिटार्मेंट वाला रिवीजन हम कराएंगे रिटार्मेंट और डेथ दोनुए एक साथ कराएंगे थे वड़ा समझ में आ गया तो आज के लिए मुझह इजाजत दो और मिलेंगे आज के लिए मुझे इजाज़त दो मिलेंगे कल तब तक के लिए आप सभी अपना बहुत बहुत ख्याल रखो जय भोले नाथ आप सभी अपना बहुत ख्याल रखो आप सभी अपना बहुत ख्याल रखो आप समस्टावड़त सभी अपना बहुत ख्याल रखो आप सभी अपना बहुत ख्याल रखो आप से लिए आप आप साथ आप स्भी अपना खावग। झाल झाल